आपके स्क्रीन पर दिख रही यह फोटो सन उन्नीस सौ तिरानवे के अकाल के टाइम पे दक्षिण अफ्रीका के सूडान की है। आपकी जानकारी के लिए बता दूं, यह फोटो 33 वर्षीय जर्नलिस्ट Kevin Karter ने आत्महत्या लेने के कारण भी बन गई थी। यह फोटो उनके आत्महत्या के कारण बनी थी। इस दुर्लभ फोटो की कहानी सुनकर आप इमोशन तो मैं नहीं कह सकता, पर आप सोचने पर मजबूर जरूर हो जाएंगे कि इंसान के हालात कैसे आ जाते हैं। तो दोस्तों, मैं हूं Sahil ScienceFact और आपका स्वागत है Sahil ScienceFact के अमेजिंग से चैनल में। तो फिर शुरू करते हैं। यह फोटो सन उन्नीस सौ तिरानवे के दक्षिण अफ्रीका का है, जब वहां पर अकाल पड़ा था। जैसे इस समय कोविड नाइन्टीन की वजह से अकाल पड़ा हुआ है, तो उस समय पर जो लोग भूखे थे उन्हीं में से एक बच्ची थी। तो उनमें से एक अफ्रीका का फोटो जर्नलिस्ट Kevin Karter नाम का एक तस्वीर लेने वाला था। तो जो तस्वीर ली थी, इस तस्वीर में आपको एक गिद्ध दिख रहा होगा जो एक भूखे तड़पते बच्ची को मरने का इंतजार कर रहा है ताकि उसे खा सके। इस तस्वीर को मार्च उन्नीस सौ तिरानवे में न्यूयॉर्क टाइम्स के न्यूज़पेपर में छपी थी, जिससे Kevin Karter को बहुत ज़्यादा सफलता हासिल मिली। यही नहीं, उन्नीस सौ चौरानवे में इस फोटो के लिए उन्हें पुलित्जर अवार्ड सम्मानित किया गया, जिससे उन्हें लगा कि वह लोगों के बीच में बहुत ज़्यादा सम्मानित हो चुके हैं। उस लड़की और गिद्ध के उस फोटो पर लोगों ने बहुत सारे सवाल खड़े किए और उस सवाल में एक जर्नलिस्ट ने Kevin Karter से यहाँ तक पूछ लिया कि आखिर उस बच्ची का क्या हुआ। तो Kevin Karter ने बोला, मैं फ़ोटो लेकर घर चला आया और पता नहीं उस बच्ची का क्या हुआ। और उसके बारे में तुरंत एक जर्नलिस्ट ने पूछा कि सर वहाँ पर कितने गिद्ध थे। अब यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है, यहीं से उनकी आत्महत्या का कारण बने थी यह फोटो। तो सुनिए, कितने गिद्ध थे वहाँ पर, उन्होंने पूछा। तभी Kevin Karter ने बोला एक। तभी भड़क कर जर्नलिस्ट बोला, एक नहीं दो गिद्ध थे, एक जो बच्ची को मरने का इंतज़ार कर रहा था और दूसरा जिसके हाथ में कैमरा था, जो अपने स्वार्थ की वजह से उस बच्ची को मरने के लिए छोड़ दिया। जर्नलिस्ट की इस बात से Kevin Karter को बहुत बड़ा सदमा हुआ और वह डिप्रेशन का शिकार हो गए। और इसी को वह नज़र में रखते हुए उन्होंने सोचा कि यह सही कहे, उसके मरने का कारण मैं ही हूँ, तो उसने आत्महत्या कर ली। आप सोच सकते हैं इंसान का स्वार्थ उसे किस मार्ग पर ले जा सकता है और वह कौन सी कठिनाइयाँ उसकी ज़िंदगी में आ जाती है जिसका वह सामना नहीं कर पाता और आत्महत्या जैसी बीमारी का शिकार हो जाता है। इस फोटो को लेकर आपके अंदर क्या भावना है और यह कहानी सुनकर आपको कैसा लगा, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और हाँ, इस वीडियो जैसी जानकारी अगर और भी हासिल करना चाहते हैं तो हमारे चैनल Sahil ScienceFact को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें। Thanks for watching and visit again.